सई की आखों के सामने आएगा काखों का वही गुस्से भरे वाला चहराज जिसको नहीं देखना चाहती है सई बैल जहाँ पर चवान परिवार की नफरत से सई होना चाहती है बहुत दूर तो बैसे में नियती और पाखी का खेल कहना गलत नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर पाखी जो की अब यह चाहती है कि सई चवान परिवार में एक दफ़ा फिर से वापस आए जिसके लिए तमान कोशिशे करती दिखेगी अपकमिंग ट्रैक में जहां पर अब जल्द ही अपकमिंग ट्रैक में किसी के प्यार में देखने को मिलेगा कि किस तरह से सई की आखों के सामने काकू का वो गुस्से भरा वाला चहरा आएगा जहां पर काकू जो की नफरत का जहर सई के लिए उगलती दिखाई देने वाली अब ऐसे में जी शब्दों को नहीं सुनना चाहती सई वही ना चाहते हुए सुनने के लिए तयार होती दिखेगी तल जहां पर अब बिचारी सई एक दफा फिर से पाखी के गुलाम बनती नजर आएगी जिसके चलते यहां पर काकू की नफरत का शिकार होती दिखेगी कि वापसी के साथ साथ कई साले ट्विस्ट एंड टंस की भर्मार होती दिखने वाली है आने वाले कहानी में वेलागे कि कहानी किस तरह से दिल्चस्प मोड लेती दिखेगी जानने के लिए बने रहें हमारे चाहिए